हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल ट्री की विद्या में और मेरा नाम है अनिल और आज आप पढ़ रहे हैं himalaya पर्वत का दूसरा पार्ट। कल हमने इसी पार्ट में, जैसे कि हमारी सीरीज चल रही है पूरी जियोग्राफी के क्रैश कोर्स की, और इस क्रैश कोर्स में हम एक एक चीज़ कवर कर रहे हैं। ये है कि मैप के थ्रू पढ़ेंगे, जिससे कि चीज़ें कम समय में समझ में आती हैं और अच्छे से समझ में आती हैं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम कुछ चीज़ें छोड़ रहे हैं या कुछ भी, हम एक एक चीज़ बहुत अच्छे से कवर कर रहे हैं। एक भी आप कभी भी कोई पेपर उठा के देखिए, हम जितना पढ़ रहे हैं उससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाता है। नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन हमारे इसी वीडियो में से होते हैं। आप कोई भी उठा के देखिए, कोई भी पेपर। सो हम एक बार रिवाइज कर लेते हैं। कल हमने पढ़ा था ग्रेटर himalaya या पार himalaya बोलते हैं जिसको, ये वाला भाग ऊपर अपनी काराकोरम रेंज थी, उसके बाद अपनी लद्दाख श्रेणी, उसके बाद जास्कर श्रेणी थी, यहाँ पे अपना केटू पर्वत था, ये सब पढ़ा। और उसके बाद हमने फिर ग्रेटर himalaya जो रेड कलर की लाइन आपको दिख रही है ये, इस पे बहुत सारी चोटियाँ थी, माउंट एवरेस्ट थी, अपनी कंचनजंगा थी, ये सब हमने पढ़े। सो इसके लिए आप पीछे वाली वीडियो, इसका पहले वाला भाग अच्छे से देख लीजिए। और आज हम पढ़ेंगे इसके अगला भाग। ये तो हो गया हमारा ग्रेटर himalaya. बीच वाली जो काली लाइन आपको दिख रही है, ये जो काली लाइन दिख रही है, तीन भागों में बांटा है जैसे कि हमने himalaya को। ये ऊपर वाला भाग है, ये ट्रांस himalaya या पार himalaya, ये himalaya का पार्ट है नहीं, ये himalaya से पहले का है। himalaya ये जो तीन लाइनें बना रखी हैं, ये ही हमारा himalaya है। और इसकी बीच वाली जो काली लाइन दिख रही है, आज हम इसको पढ़ेंगे। जो ऊपर लाल वाली लाइन है जिसको ग्रेटर himalaya बोलते हैं, इसकी चौड़ाई है 120 से लेके 190 किलोमीटर तक। और आज हम पढ़ने वाले हैं जो बीच वाला himalaya है, जिसको हम बोलते हैं मध्य himalaya, मिडल himalaya बोल लो या फिर लघु himalaya. और इसकी चौड़ाई 80 से 100 किलोमीटर, 80 से 100 किलोमीटर तक इसकी चौड़ाई है। और वो अपनी पश्चिम साइड में ज़्यादा होती है और पूर्व की ओर जाते जाते नेपाल तक आते आते तो बिल्कुल ही कम हो जाती है। इसके बाद का तो हम पढ़ते भी नहीं हैं। ये नीचे वाला भाग जो ब्लू कलर वाला है, इसको शिवालिक himalaya बोलते हैं। और मध्य himalaya और शिवालिक himalaya को हम नेपाल तक ही पढ़ेंगे, मतलब ये वाला भाग ही पढ़ेंगे, क्योंकि इसके बाद ये इतना पतला हो जाता है अपने नेपाल से आगे की, मतलब इस इधर की साइड, कि इसको हम पढ़ते ही नहीं हैं। सो दोस्तों शुरू करते हैं हम आज की वीडियो, जिसमें हम पढ़ने जा रहे हैं मध्य himalaya.
आइए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। और देखिए कि इसमें मैंने अभी दिखाया है, जैसे कि ऊपर वाला जो रेड लाइन है ये तो हो गया हमारा ग्रेटर himalaya, जो ऊपर ऊपर वाला है, और जो बीच वाली जो ब्लैक लाइन थी वो हटा दी गई है और उसकी जगह यहाँ पे पर्वत श्रेणियाँ बनाई हैं। देखो पाँच, एक दो तीन चार पाँच। और पर्वत श्रेणी का आपको पता है, पहाड़ तो हो गया देखो कोई एक पहाड़, और पर्वत श्रेणी क्या होती है, ये जैसे कि पूरी अब ये पर्वत श्रेणी है जिसमें बहुत सारे पहाड़ हैं, उसको पर्वत श्रेणी बोला जाता है। जैसे कि ऊपर अपनी काराकोरम रेंज थी, लद्दाख रेंज थी, जास्कर रेंज थी, ये तीनों थी, यही श्रेणी है। तो इसी तरीके से पांच श्रेणियां मध्य himalaya में हम लोग पढ़ेंगे, पांच श्रेणियां पढ़ेंगे और उन पांचों के बारे में ही से ही सारी चीज़ें आ जाएंगी हमारी। सो हमारी पहली रेंज, सबसे पहली जो हमारी पर्वत श्रेणी है जो उसका नाम है पीर पंजाल, जो कि जम्मू कश्मीर में है। ये रही देखो पीर पंजाल, ये है जम्मू कश्मीर के अंदर, और ये जम्मू कश्मीर के अंदर सबसे पश्चिमी साइड में यही श्रेणी पड़ती है। और इसी के बीचों बीच, इसी श्रेणी के बीचों बीच से रास्ता जाता है जिसको हम बोलते हैं बनिहाल दर्रा। और यहाँ पे जैसे कि देखो जम्मू हो गया, ऊपर की साइड यहाँ पे कश्मीर हो गया, यहाँ पे तो ये दर्रा जोड़ता है अपना किसको, जम्मू को और कश्मीर को आपस में जोड़ता है, और वो यहीं पे है वो दर्रा। सो ये मतलब और डिटेल में हम जब दर्रे पढ़ रहे होंगे तो इन चीज़ों को हम और अच्छे से डिटेल में करेंगे। अभी इसके इसके लिए मतलब इतना काफ़ी है। इस श्रेणी को बोलते हैं अपना पीर पंजाल श्रेणी। ओके, तो और इससे आगे के भाग चलो पढ़ते हैं। इससे आगे का भाग आ गया, इससे जो आगे की सीरीज थी हमारी, जो श्रेणी थी दो नंबर वाली पीर पंजाल हमने कर ली, ये पीर पंजाल हो गई पहली वाली, तो ये पीर पंजाल। दूसरी वाली हो गई धौलागिरी, दूसरी वाली श्रेणी को हम बोलेंगे धौलागिरी, और ये पड़ती है हमारी कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में और हिमाचल प्रदेश में। ये दो राज्यों में फैली हुई है, जम्मू कश्मीर में और हिमाचल प्रदेश में। इसकी आप सीरीज याद रखिए, इसको अच्छे से आप नोट्स तैयार कर लीजिए, एक मैप बना के रफ सा, उसमें सारी चीज़ों को लिख लीजिए। लास्ट में मैं आपको दिखाऊं भी कि किस तरीके से इसके नोट्स तैयार करने हैं। लास्ट तक आप बने रहिए वीडियो में। और तीन नंबर पे हमारी जो श्रेणी आ गई वो आ गई मंसूरी श्रेणी। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि जितने भी हमारे पर्यटक स्थल हैं, जो जो हमारे जितने पर्यटक स्थल हैं सारे इसी श्रेणी में हैं। उनके नाम भी मैं आपको बताऊंगा। पहले हम ये पांचों श्रेणियां देख लेते हैं कि कौन कौन सी हैं और इनके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं एक बार।
इससे आगे हमारी देखो मंसूरी श्रेणी तक पढ़ ली हमने, तीसरी मंसूरी, और चौथी श्रेणी है अपनी जो कि नेपाल के एरिया में है, महाभारत श्रेणी, ये है महाभारत श्रेणी। और पांचवी श्रेणी ये भी नेपाल में है, इसको बोलते हैं नागटीला, नागटीबा बोल दो इसको आप, नागटीबा श्रेणी, नागटीबा श्रेणी। और ये जो आपको दिख रही है देखो सिक्किम में एक पहाड़ दिख रहा होगा सिक्किम में, इसको चलो इसमें घाटियां बताऊंगा मैं आपको, यहाँ से शुरू करके बताऊंगा सारी एक एक घाटी। आप सबसे पहले पांचों सीरीज याद करो। पहली हो गई पीर पंजाल श्रेणी, दूसरी हो गई धौलागिरी, तीसरी अपनी मंसूरी श्रेणी, चौथी है महाभारत श्रेणी, पांचवी है नागटीबा श्रेणी। ये पांच श्रेणियां हैं। और आज हमारा himalaya खत्म हो जाएगा। और आज की वीडियो में मतलब ज़्यादा बड़ी नहीं है, छोटी ही बनेगी और एक एक चीज़ इसमें कवर कर दी जाएगी। इसके बाद देखिए दोस्तों की जो अपना मध्य himalaya है जिसमें सारी श्रेणियां हैं, इसकी खासियत क्या है, क्योंकि ये ज़्यादा ऊंचाई पे नहीं है, इसकी चौड़ाई भी वैसे देखें तो 80 से 100 किलोमीटर के बीच होगी, 80 से 100 किलोमीटर इसकी चौड़ाई है। और ये इतना मतलब जो ग्रेटर himalaya था ऊपर वाला लाल वाला, वहाँ तो हमेशा बर्फ़ जमी होती है, तो वहाँ पे सर्दी हो या गर्मी हो हमेशा आपको बर्फ़ मिलेगी हर टाइम पे। बट ये जो मध्य himalaya है, यहाँ का मौसम कैसा है कि यहाँ पे सर्दियों में तो सर्दी पड़ेगी, बर्फ़ पड़ेगी बढ़िया वाली, और गर्मियों का मौसम आगा मौसम आएगा तो यहाँ पे सर्दी थोड़ी कम हो जाती है और यहाँ पे जो बर्फ़ होती है वो पिघल जाती है और यहाँ का मौसम घूमने लायक और बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन मौसम हो जाता है। यहाँ पे हरी हरी घास निकल आती है, यहाँ पे पर्यटक आने लगते हैं और यहाँ का मौसम बहुत ज़्यादा सुहावना और घूमने के लायक बन जाता है। इसीलिए देखें तो हमारे जितने भी घूमने के जो जगहें हैं वो सारी की सारी ही अपनी मतलब ज़्यादातर इधर मध्य himalaya के अंदर हैं। जैसे कि अपनी उधर हिमाचल में देखें तो शिमला हो गया, मनाली हो गया, जी ये हिमाचल है अपना शिमला, मनाली, डलहौजी, ये सारी इसके अंदर हैं। उत्तराखंड में आ, आ जाओगे और बात करोगे तो ये हमारे देखेंगे तो इसमें मंसूरी, रानीखेत, नैनीताल, विंडसर, ये सारी की सारी कुल्लू घाटी भी इसी के अंदर है, ये सारी इसी के अंदर हैं। इसके बाद अपना ये जो हरिद्वार वगैरह वो तो चलो नीचे पड़ता है। हाँ, ये मध्य himalaya में ये सारे घूमने के स्थान भी मध्य himalaya में। कई बार अब ये बात हमेशा याद रखिए कि मैं जो जो लाइन बोलता हूँ इस वीडियो के अंदर वो अपने आप में एक क्वेश्चन होते हैं। मैं एक भी एक्स्ट्रा लाइन, एक भी एक्स्ट्रा लाइन कभी भी नहीं बोलता हूँ इसमें। सो एक एक लाइन को हमेशा वन लाइनर क्वेश्चन के तौर पे याद करना है। मैं कोई भी एक्स्ट्रा लाइन नहीं बोलूँगा पूरी वीडियो के अंदर।
सो इसके बाद हम देखते हैं कि मतलब इससे नीचे आ गया, जैसे कि हमने ऊपर वाला पढ़ा रेड वाला ग्रेटर himalaya, जो हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था। आज हम पढ़ रहे हैं जो ब्लैक वाली लाइन है जिसके ऊपर ये पांच श्रेणियां हैं, मध्य himalaya. इसके नीचे का पार्ट, एक और पार्ट भी तो बच गया जिसका नाम है शिवालिक himalaya. ये सबसे नीचे वाला है शिवालिक himalaya, और जिसकी चौड़ाई है 10 से लेके 50 किलोमीटर तक। ये बहुत ही मतलब ज़्यादा चौड़ा नहीं है ये। हाँ वैसे तो 10 से 50 किलोमीटर बहुत चौड़ी हो गई जगह, बट ऊपर वालों की अगर साइज़ देखी जाए वो तो उनके कंपैरिजन में ये बहुत ही मतलब पतला है। और सबसे नीचे का पार्ट यही है, मतलब सबसे हमारे जो पास पड़ता है सबसे नीचे का पार्ट यही शिवालिक himalaya ही है। तो आप जैसे कि आप गौर, गौर से देखेंगे तो इन दोनों के बीच में जैसे मध्य himalaya हो गया और जो अपना शिवालिक himalaya हो गया नीचे वाला, इसके बीच में भी तो कुछ जगह बची होगी ना, तो इसी जगह को हम बोलते हैं घाटी। इसी जगह को, दोनों के बीच की जगह को, मध्य himalaya और शिवालिक himalaya की बीच की जगह को बोला जाता है घाटी। और घाटियों को उत्तराखंड में क्या बोलते हैं? उत्तराखंड में घाटियों को बोला जाता है दून या फिर द्वार। या तो वो लोग बोलते हैं दून, दून बोलते हैं या फिर द्वार बोलते हैं। जैसे कि देहरादून, देहरादून भी इन्हीं दो घाटियों के बीच में है, इसलिए उसका नाम देहरादून है, क्योंकि यहाँ पे घाटी को दून बोला जाता है। या फिर द्वार भी बोलते हैं ये लोग, जैसे कि हरिद्वार हो गया। तो ये मतलब घाटी को बोलते हैं दून या द्वार, इसीलिए यहाँ पे वो दो शहर है ना, देहरादून और हरिद्वार। और जो अपनी शिवालिक जो श्रेणी है, जो सबसे नीचे वाली, जो ब्लू कलर की आपको दिख रही होगी नीचे नीचे, ये अभी अंडरलाइन करता हूँ, ये वाली, ये सबसे नवीन पहाड़ है, मतलब सबसे नया, सबसे लेटेस्ट पहाड़ यही वाला है। और इसकी ऊंचाई, औसतन ऊंचाई की बात करेंगे इसकी, तो इसकी औसतन ऊंचाई है 900 से लेके 1200 मीटर तक। औसतन ऊंचाई इसकी 900 से 1200 मीटर इसकी औसतन ऊंचाई है। ज़्यादा, ज़्यादा नहीं है दोस्तों, ये मतलब कमी है ये ऊंचाई में ये पहाड़। और सबसे नए पहाड़, इन्हीं को सबसे नए पहाड़ बोलते हैं। और दूसरी एक बात आपको जैसे कि याद करवा दूं मैं कि, आ, एक सेकंड, इसमें देखिए इस तरीके से आपको जैसे कि ये शिवालिक himalaya, इसका नोट्स इस तरीके से आपको तैयार करना है। तो इसमें आपको मैं क्या बताना चाह रहा हूँ कि जो नीचे जो मैंने ब्लू लाइन बनाई है इसको क्या बोलते हैं, शिवालिक himalaya, जो सबसे नीचे वाला देखो ये वाला है शिवालिक himalaya. और इसका जो पश्चिमी पॉइंट है, ये जो सबसे पश्चिम में ये वाला पॉइंट, ये है सिंधु गार्ज। ये पूछ लिया जाता है, इस पॉइंट को बोलते हैं सिंधु गार्ज। और जो सबसे पूर्वी पॉइंट है वो है दिहांग गार्ज। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये गार्ज क्या होता है भला। तो जो गार्ज है वो मैं आपको समझाता हूँ कि मान लो ये कोई पहाड़ है जैसे कि, और इसके ऊपर से यहाँ पे नदी आ रही है, इस पहाड़ के ऊपर से ऐसे नदी जा रही है कोई, और उस नदी के चलते बहुत सालों तक, सैकड़ों सालों तक वो नदी उसी जगह से जा रही है। तो उस पहाड़ को ऐसे वो यहाँ से काट के आई शेप का सा एक रास्ता बना देती है, इस पहाड़ को काट सा देती है, और ये पहाड़ आ, मतलब इस टाइप का सा दिखने लगता है, मतलब ये बीच में से रास्ता बना देती है। तो इसी चीज़ को बोलते हैं हम गार्ज। तो अपना पश्चिमी साइड में शिवालिक himalaya का पार्ट कौन सा हो गया? सिंधु गार्ज। और पूर्वी पॉइंट हो गया अपना दिहांग गार्ज। सो आज हमने himalaya पूरे का पूरा पढ़ लिया है और आपको इसकी एक एक चीज़ अच्छे से देखनी है और अच्छे से मतलब दोनों वीडियो आप एक बार दोबारा देख लेना। और आपको एक और बात बताता हूँ मैं, बीच की जो घाटियों का अगर जिक्र आ गया है तो चलो ये घाटियाँ भी हम लोग कवर कर ही लेते हैं, अच्छे से जूम करके बताता हूँ, रुको। जैसे कि हमारा ग्रेटर himalaya था और मध्य himalaya, मैंने नीचे वाले शिवालिक और मध्य के बीच की तो घाटियाँ बता दी आपको, और इससे जो ऊपर रह गया ये तो अपना ग्रेटर himalaya, ये बीच वाला मध्य himalaya, इसके बीच में भी तो कुछ घाटियां हैं। जो यहाँ पे अपनी घाटी है सबसे ऊपर जम्मू कश्मीर में, इन दोनों के बीच में देखो दो पहाड़ घाट सीरीज हैं, ये श्रेणी है, उधर भी अपना ग्रेटर himalaya है, तो इनके बीच में खाली जगह है कुछ, उसको घाटी बोलते हैं। और जो मध्य himalaya और ग्रेटर himalaya के बीच की जो जगह है जो खाली, और जम्मू कश्मीर के साइड यहाँ पे, ये है अपनी श्रीनगर घाटी। श्रीनगर घाटी यही अपनी श्रीनगर घाटी है। और इससे थोड़ा नीचे आ जाएंगे हिमाचल में तो ये कुल्लू घाटी है हमारी यहाँ पे, और इसको बोल देते हैं कुल्लू या कांगड़ा घाटी, इसका नाम है कुल्लू या कांगड़ा घाटी। ये दो भी आप याद रखना क्योंकि ये पर्यटन स्थल भी हैं और मतलब बार बार ये सभी लोग जानते हैं इनका नाम। सो हमारी पूरी की पूरी himalaya की जो सीरीज चल रही थी वो कंप्लीट हो चुकी है। हमने पार हमने पार himalaya पढ़ लिया पूरे का पूरा, हमने ग्रेटर himalaya के बारे में पढ़ा, हमने मध्य himalaya के बारे में पढ़ा, और जो शिवालिक himalaya है इसकी इतनी ज़्यादा पॉइंट्स थे नहीं, हमने उनको भी पूरा अच्छे से अभी पढ़ा है। और एक बात और बता देता हूँ मैं, जो जम्मू कश्मीर है अपना, ये जो जम्मू कश्मीर है ये यहाँ पे, यहाँ पे मतलब बीच में जो अपनी मध्य himalaya है अपना, वहाँ पे मैंने आपको बताया था गर्मियों में बहुत अच्छी घास होती है, घास उगाती है, घूमने की जगह बन जाती है। तो जम्मू कश्मीर में घास के मैदानों को क्या बोलते हैं? गुलमर्ग, मर्ग बोलते हैं, सॉरी मर्ग। जम्मू कश्मीर में ये लाइन आप ध्यान से सुनना, जम्मू कश्मीर में घास के मैदानों को मर्ग बोला जाता है, मर्ग। इसीलिए यहाँ पे जगहों का नाम है जैसे कि गुलमर्ग, सोनमर्ग, इन्हीं नामों पे यहाँ पे जगहों का नाम पड़ा हुआ है, गुलमर्ग, सोनमर्ग, ऐसे करके। और उसी तरीके से उत्तराखंड में अगर हम यहाँ पे अपना नीचे उत्तराखंड की साइड आ जाते हैं, उत्तराखंड में घास के मैदानों को क्या बोला जाता है? बुमियाल या फिर प्याल, बुमियाल या फिर प्याल। ये दो बात भी आप अच्छे से याद रखना। तो चलो दोस्तों, आज हमारा himalaya पूरे अच्छे से ख़त्म हो गया है। हमने himalaya के बारे में एक एक चीज़ पढ़ी है और कोई भी इनसे बाहर आपके एग्जाम में नहीं पूछा जाएगा। एक बार मैं सिलेबस ख़त्म कर दूं, बहुत कम दिन में सिलेबस, दस दिन भी नहीं लगेंगे अब तो। उसके बाद एमसीक्यू सीरीज शुरू करूंगा मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की, जिसमें पिछले सालों में पूछे हुए इन ज्योग्राफी के सारे के सारे क्वेश्चन डालने वाला हूँ। और जैसे कि हमारी पहाड़ों की सीरीज चल रही है, तो आज हमने पहाड़ himalaya पूरा कर लिया और उसके बाद हम शुरू करने वाले हैं जो मध्य भारत के जो पहाड़ हैं, जो बीच में, जैसे कि अपनी यहाँ पे अरावली श्रेणी बचती है, उसके बाद अपनी ये सतपुड़ा के पहाड़ हैं, यहाँ पे महादेव की पहाड़ियाँ वगैरह हैं, और ये सब अ, मतलब विंध्याचल श्रेणी है, सतपुड़ा श्रेणी है, नर्मदा नदी जाती है यहाँ से, ताप्ती नदी भी जाती है। इन सब के बारे में हमारा नेक्स्ट टारगेट यही वाले पहाड़ होने वाले हैं। इन पहाड़ों को हम अच्छे से पढ़ेंगे अगली वीडियो में, और उनसे जो अगली वीडियो होंगी उनमें हम हमारे दक्षिण भारत के पहाड़ों को पूरा करेंगे, उत्तरी अ, मतलब पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट, इनको एक एक पहाड़ देश का इसी तरीके से मैप से उनके फैक्ट जो आने होंगे एग्जाम में सारे के सारे अच्छे से करवा दिए जाएंगे। बस आप इसी तरह हमारे चैनल से जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो, ताकि आपको अगली वीडियो आराम से मिल जाए। और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। सो आज की वीडियो अभी और ज़्यादा लंबा नहीं खींचते हुए यहीं पे ख़त्म करते हैं। गुड लक, जय हिंद।